Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे DIAGNOSTIC TESTS के बारे में। तो हम सीखने वाले हैं अलग-अलग टेस्ट के बारे में कि जो बीमारियों के निदान के लिए किए जाते हैं। तो जब भी कोई पर्सन बीमार होता है तो ज़रूरी होता है कि, अ, कौन सा टेस्ट करेगी जिससे उसकी बीमारी का अच्छे से निदान हो सके। तो उसकी डिटेल स्टडी करेंगे आज के लेक्चर में और जानेंगे कि, अ, बीमारी में कौन सा टेस्ट कब कराए। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being PharmaRocks family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, सीखिए अलग-अलग बीमारियों के बारे में, उनके उपचार के बारे में और कौन सी दवाइयाँ यूज होती हैं, उनके dose, side effect, warning and contraindications को एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में सीखे सरल भाषा में PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। अगर आपके पास Android फ़ोन है तो Android ऐप डाउनलोड करें, iPhone यूज़र है तो ऐप स्टोर से, और या फिर 9016312020 नंबर पे आप हमें, अ, कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। और साथ ही हमारे सेकंड चैनल की जिसका नाम है हॉलीवुड टू हिंदी एक्सप्लेन, को जरूर से सब्सक्राइब करें और वहाँ पे आप देख सकते हैं अलग-अलग हॉलीवुड की मूवीज़ को, वो भी अच्छे से, अ, पिक्चर क्वालिटी के साथ, अच्छे से एक्सप्लेन की हुई स्टोरी के साथ। तो अभी सब्सक्राइब करें हमारा second channel Hollywood to Hindi explain, link आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो डायग्नोसिस टेस्ट के बारे में हम समझते हैं कि अगर किसी को सिफिलिस हुआ है तो और सिफिलिस के लिए आपको कौन से DIAGNOSTIC TESTS कराने चाहिए। तो सबसे पहले एक टेस्ट का नाम है वो है और वी डी आर एल टेस्ट करके नाम होता है, वो कराना पड़ता है। और सेकंड जो है वो है काहन टेस्ट कहा जाता है, फिर वेसरमैन टेस्ट या फिर, अ, ट्रेपोनेमा इमोबिलाइजेशन टेस्ट, या फिर पांचवा हम देखें तो fluorescent antibody absorb serum test. तो ये पांच ऐसे टेस्ट है, ऐसे DIAGNOSTIC TESTS है कि अगर किसी को सिफिलिस के सिम्टम्स है तो अगर सिफिलिस के सिम्टम्स है आपके बॉडी के अंदर तो तुरंत ये पांच में से कोई भी एक टेस्ट जो है वो सबसे पहले, अ, करा लेना चाहिए कि जिससे निदान हो सके कि आपको, अ, सिफिलिस है या नहीं। आगे जानते हैं दूसरा, तो वो है डिप्थीरिया के बारे में कि डिप्थीरिया के हम टिम्स, अ, सिम्टम्स देखें तो जैसे टॉन्सिल्स के अंदर कंडीशंस होती है, इस तरह से सोर थ्रोट जो है वो कंडीशन डेवलप होती है। फिर, अ, टॉन्सिल्स जो है वहाँ पे सूजन देखने को मिलती है, वहाँ की जो मेम्ब्रेन है वो काफ़ी थिक हो जाती है, ग्रे कलर की हो जाती है, वहाँ पे जो है वो सूजन भी देखने को मिलती है और आपको ब्रीथिंग करने में भी डिफ़िकल्टी होती है और, और रैपिड ब्रीथिंग कई बार हो जाते हैं, नज़ल में से डिस्चार्ज आता है, मतलब कि नाक में से डिस्चार्ज आता है, फीवर रहता है, साथ ही आपको ठंड लगती है। तो ऐसे समझो कि सिम्टम्स आपको काफ़ी दिनों से चल रहे तो ज़रूर से आपको, अ, डिप्थीरिया के लिए दो टेस्ट कराना चाहिए। एक रहता है सीक टेस्ट और दूसरा एलेक्स टेस्ट। तो इसमें से कोई भी एक टेस्ट आप करा सकते हैं कि जिससे, अ, आपका निदान हो सके कि आपको डिप्थीरिया की तो बीमारी नहीं है। Because आप ऐसा मान के चलो कि नॉर्मल, फ्लू लाइक कंडीशन है बट वो बहुत ही लंबे दिनों तक चलती है, तो तुरंत आपको ये जो टेस्ट जो है वो करा लेना चाहिए, because diphtheria समझो कि लंबे समय तक चले तो वो आपके हार्ट को भी डैमेज कर सकता है, आपके किडनीज को डैमेज कर सकता है, आपकी नर्वस सिस्टम को भी ये बीमारी जो है वो डैमेज कर सकती है। तो अगर ये जो सिम्टम्स यहाँ पे डिस्कस किए हैं वो समझो कि लंबे समय तक चलते हैं, ट्रीट नहीं हो रहे, तो ज़रूर से आपको ये दो टेस्ट कराने चाहिए। आगे तीसरा है वो है टीबी के लिए कि टीबी जिसको हम ट्यूबरकुलोसिस कहते हैं, तो उसके लिए दो टेस्ट परफॉर्म किए जाते हैं, एक है ट्यूबरकुलिन टेस्ट और दूसरा मॉन्टेक्स टेस्ट आता है। तो ट्यूबरकुलोसिस हम जानते हैं कि जो माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस नाम की जो बैक्टीरिया है उनके संक्रमण के कारण आपको स्पेशली और रेस्पिरेटरी ट्रैक के अंदर जो है वो इन्फेक्शन होता है। एक टाइप का रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन ही है कि जो बैक्टीरिया के कारण होता है वो स्पेशली आपके जो फेफड़े होते हैं, आपके लंग्स होते हैं, उसको प्रभावित करता है। और उसमें आपके चेस्ट सिम्टम्स हम देखें तो चेस्ट पेन जैसा रहता है, कफ काफ़ी होता है और कफ के अंदर जो है वो ब्लड भी आता है, मतलब कि खून आता है और लंबे समय तक जो है वो कफिंग रहती है। और काफ़ी वीकनेस आ जाती है पेशेंट के अंदर, वेट लॉस भी होता है, काफ़ी थकान रहता है, भूख कम हो जाती है। तो अगर ऐसे सिम्टम्स जो होते हैं कि आपको जो आपका जो कफ है या फिर आपका जो म्यूकस है, सबसे पहले ये टेस्ट कब कराने के जब आपका जो म्यूकस है उसके अंदर समझो कि ब्लड आ रहा है, खून आ रहा है, तो तुरंत से आपको टीबी का टेस्ट जो है वो करा लेना चाहिए कि चाहे आप ट्यूबरकुलिन टेस्ट कराएं या फिर मॉन्टेक्स टेस्ट, ये दोनों में से कोई एक टेस्ट जो है वो करा लेना चाहिए। चौथा हम देखें तो लेप्रोसी। तो लेप्रोसी के लिए लेप्रोमिन टेस्ट जो है वो कहा जा, किया जाता है कि लेप्रोसी जो जो है वो माइकोबैक्टीरियम लेप्रे नाम के जो बैक्टीरिया के कारण होने वाली एक बीमारी है। तो लेप्रोसी ऐसी बीमारी है कि अगर आप सही से उसका डायग्नोसिस करा लें, अगर आपके अंदर सिम्टम्स है कि आपकी स्किन जो है, आपकी म्यूकस जो है वह मेम्ब्रेन या फिर आपकी जो न्यूरॉन्स है उसके ऊपर असर हो रहा है, तो तुरंत से आपको जो है वो टेस्ट करा लेना चाहिए कि अर्ली स्टेज में समझो कि आपको लेप्रोसी का डायग्नोसिस हो जाता है तो वो क्यूरेबल है, मतलब कि वो ठीक भी हो सकता है, उसकी ट्रीटमेंट भी हो सकती है। बिकॉज लेप्रोसी के लिए जो मल्टी ड्रग थेरापी की जो हम बात करते हैं कि एक डैप्सोन यूज़ किया जाता है, रिफाम्पिसिन है, क्लोफाजिमिन जैसे एंटीबायोटिक दवाइयाँ यूज़ की जाती हैं। तो ज़रूरी है कि लेप्रोमिन टेस्ट जो है उसके लिए करा लेना चाहिए कि जिससे एक डायग्नोसिस हो जाए। पांचवा हम देखें तो न्यूमोनिया। तो न्यूमोनिया के लिए कोल्ड हिमेटोग्लूटिनेशन टेस्ट जो वो किया जाता है या फिर स्ट्रेप्टोकोकस हेमेटोग्लूटिनेशन टेस्ट जो है वो किया जाता है। तो ये दो टेस्ट सबसे इम्पोर्टेंट है कि अगर आपको लंबे समय तक रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन होता है और आपके फेफड़ों के अंदर ऐसा होता है कि वहाँ पे जो है वो फ्लूइड जमा हो चुका है, काफ़ी और डिफ़िकल्टीज हो रही है आपको ब्रीथिंग के लिए और दूसरे भी काफ़ी सिम्टम्स देखने को मिल रहे हैं, तो ज़रूर से न्यूमोनिया के लिए भी टेस्ट करा लेना चाहिए कि जिससे आप ट्रीटमेंट ले सके प्रॉपर न्यूमोनिया के लिए। छठा हम देखें तो जो ब्रूसेलोसिस की जो कंडीशन है, तो जिसके अंदर कूम्स टेस्ट किया जाता है कि जिसको ऑप्सोनाइजेशन टेस्ट भी कहा जाता है। तो ब्रूसेलोसिस के अंदर जो कूम्स टेस्ट जो किया जाता है उसको दो टाइप के होते हैं, इनडायरेक्ट होता है और दूसरा जो है वो डायरेक्ट होता है। तो ब्रूसेलोसिस को जिसको बैंक्स डिसीज भी कहा जाता है, और क्राइमियन फीवर भी कहा जाता है, और माल्टा फीवर भी कहा जाता है, माल माल्टीज फीवर भी कहा जाता है कि जो स्पेशली आप ऐसे कोई एनिमल प्रोडक्ट्स यूज़ करते हैं कि जो अनस्टरीलाइज थे, कि चाहे एनिमल का कोई मिल्क है या फिर कोई मीट है या फिर कोई इन्फेक्टेड एनिमल के कॉन्टेक्स्ट में आते हैं तो भी आपको ब्रूसेलोसिस की बीमारी जो है वो हो सकती है। तो उसके निदान के लिए जो है वो कूम्स टेस्ट कहा जाता है कि जिसको ऑप्सोनाइजेशन टेस्ट भी कहा जाता है। सातवां नंबर के हम बात करें तो एलर्जी की। अगर आपके बॉडी के अंदर बार बार एलर्जी हो जाती है तो आपको आईजीई टेस्ट ज़रूर से करा लेना चाहिए कि जिससे आपको पता चले कि आपके बॉडी के अंदर कितने टाइप के आईजीई का लेवल कितना बढ़ा हुआ है और उससे एलर्जिक कंडीशन की जो सीवियरिटी है वो कब आप जो है वो पता लगा सकते हैं कि आपका जो है वो माइल्ड टाइप का है, सीवियर टाइप का है या फिर मॉडरेट टाइप का है कंडीशन। तो यूजुअली जब लेवल सौ से नीचे होता है आईजीई का, जब टेस्ट किया जाता है सीरम के थ्रू, तो अगर वो सौ से कम होता है तो ऐसा कहा जाता है कि वो नॉर्मल कंडीशन है। बट यहाँ पे देखो ये पेशेंट का है nine hundred and sixteen point nine zero, मतलब कि वो काफ़ी इंक्रीज हुआ है। तो वो इंडिकेट करता है कि आपको बार बार जो है वो एलर्जी हो जाती है, एलर्जिक सिम्टम्स हो जाते होंगे। तो इंक्रीज इन आईजीई तो वो इंडिकेट करता है स्पेशली एलर्जी को। तो अगर आपको कोई भी ऐसे सिम्टम्स हो रहे कि आपको uh, बहुत ही बहुत ही बार आपको एलर्जिक रिएक्शंस हो जाती है आपकी बॉडी के अंदर, बार बार एलर्जी हो रही है, तो उसके निदान के लिए ज़रूरी है कि आईजीई टेस्ट कराना और फिर आईजीई को कम करने के लिए जो है वो दवाइयाँ जो वो दी जाती हैं। आठवां जो है वो CRP Test की जो स्पेशली इन्फ्लेमेशन, मतलब कि शरीर में सूजन कितनी है वो जानने के लिए जो है वो किया जाता है कि CRP Test से एक पता चलता है कि शरीर में सूजन कितनी है, इन्फेक्शन कितना है या फिर आपकी शरीर के अंदर इन्फ्लेमेशन जो है वो कितना है। तो अगर ऐसे सिम्टम्स की जो पाँच दिन या फिर उससे भी और ज़्यादा दिनों तक चलते, जैसे कि रेस्पिरेटरी इलनेस, मतलब कि आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट से रिलेटेड जो बीमारी है वो लंबे समय तक चल रही है, और फीवर जो है वो काफ़ी दिनों से चल रहा है, पाँच या फिर उससे ज़्यादा दिनों से आपको फीवर आ रहा है, बुखार हो रहा है और साथ में ठंड भी लग रही है, आपके ब्रीथिंग जो है वो रैपिड हो रहे हैं या फिर आपके हार्ट रेट जो है वो रैपिड, मतलब कि उनका इंक्रीज होना, ब्रीथिंग मतलब कि सांस लेने में आपको डिफ़िकल्टी होना, साथों साथ आपको ब्रीथिंग जो है वो आपके इंक्रीज हो रहे हैं, हार्ट रेट भी आपके बढ़ रहे हैं, उल्टी भी हो रही है, जी घबरा रहा है, पेट में दर्द हो रहा है, बॉडी के अंदर वीकनेस हो रही है, थकान और सूजन दिख रही है, बॉडी के बाहर भी दिख रही है, बट अंदरूनी सूजन कितनी है वो भी पता लगाना ज़रूरी है। तो उस वक्त CRP Test कराना ज़रूरी है। फिर जॉइंट में पेन हो रहा है काफ़ी लंबे दिनों से और पूरी बॉडी के अंदर दर्द हो रहा है वो भी काफ़ी दिनों से, तो उस वक्त आपको CRP Test जो है वो कराना चाहिए। नौवें टेस्ट की हम बात करें तो वो है कंप्लीट ब्लड काउंट, कि जो सीबीसी की जो आपका ब्लड लेकर टेस्ट किया जाए कि जिसके अंदर जितने भी अलग अलग कंपोनेंट्स हो, जैसे कि डब्ल्यूबीसी है, आरबीसी है, एचजीबी है, एचसीटी है, प्लेटलेट्स वगैरह है, फिर जितने भी अलग अलग आपके ब्लड के अंदर रहे जो सेल्स है सभी की मात्रा चेक की जाती है, कि जिससे पता चलता है कि पेशेंट को एनीमिया है या नहीं, कोई इन्फेक्शन है या नहीं, वो पता चलता है, वीकनेस पता चल सकती है, और ल्यूकेमिया की कंडीशन, बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी है तो वो पता चलेगा, या फिर प्लेटलेट्स आपके कम हो गए हैं, या फिर आपके डब्ल्यूबीसी कम है, या फिर आरबीसी, या फिर उसे रिवर्स कंडीशन की तीनों इंक्रीज हो सकते हैं, या फिर और डिक्रीज भी हो सकते हैं कि आरबीसी बढ़ भी सकते हैं, कम भी हो सकते हैं, डब्ल्यूबीसी बढ़ भी सकते हैं और कम भी हो सकते हैं, प्लेटलेट्स का भी ऐसा हो सकता है। तो अगर आ, कोई भी बीमारी हो रही है तो सबसे पहले ज़रूरी है कि सीबीसी ब्लड टेस्ट करा लेना चाहिए कि जिससे पता चले कि कौन से जगह पे क्या प्रॉब्लम है, कि खून के रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है, प्लेटलेट्स के रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है, वाइट ब्लड सेल के रिलेटेड प्रॉब्लम है, या फिर आपके और रेड ब्लड सेल के रिलेटेड, जिससे प्रॉपर एक पता चल सकता है। फिर दसवें नंबर में हम देखें तो दूसरे कुछ ऐसे टेस्ट है जैसे कि लिम्फोग्रेनुलोमा वेनरियम टेस्ट, वेनरियम के लिए फ्री टेस्ट जो है वो कहा किया जाता है कि जो लिम्फोग्रेनुलोमा की जो कंडीशन कही जाती है। फिर और टाइफस फीवर की जो बात है उसके लिए विल फेलिक्स टेस्ट की जाती है। फिर जो हीमोफाइलस के लिए डुकरी टेस्ट किया जाता है, स्कारलेट फीवर के लिए डिक टेस्ट, और, और जो human chorionic gonadotropin in serum womens के लिए तो उसके लिए R I A radio immuno assay test perform किए जाते हैं। तो ऐसे कुछ इंपॉर्टेंट टेस्ट है कि जो किए जाते हैं। उसी तरह से आपका जो है वो प्रॉपर डायग्नोसिस हो सकता है। तो हमारे सेकंड चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो मैं सेकंड चैनल के बारे में बताऊँ तो वहाँ पे आप अलग अलग हॉलीवुड की मूवीज़ को अच्छे से देख पाएंगे, अच्छी एचडी पिक्चर क्वालिटी के साथ, अच्छे से एक्सप्लेन की हुई स्टोरी के अंदर, वो भी हिंदी और उर्दू के अंदर। तो अभी सब्सक्राइब करें हमारा सेकंड चैनल, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और मेडिसिन कोर्स के अंदर सीखिए अलग अलग बीमारियों के बारे में, उनके उपचार के बारे में, और कौन सी दवाइयाँ यूज़ करें, उनका डोज कितना है, साइड इफेक्ट, वार्निंग, कॉन्ट्राइंडिकेशंस, एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में सरल भाषा में PHARMAROCKS ऐप पर। तो अभी सब्सक्राइब करें हमारा ये कोर्स PHARMAROCKS के ऐप पर। व्हाट्सएप कर सकते हैं 9016312020 पे कोर्स को ज्वाइन करने के लिए, या फिर Android यूज़र है तो Android ऐप डाउनलोड करें, iPhone यूज़र है तो ऐप स्टोर से, लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, या फिर डायरेक्टली 9016312020 नंबर पे कॉल या व्हाट्सएप आप कर सकते हैं। Good luck and all the best.